आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
उमेश पाल हत्याकांड मामले से बड़ी खबर सामने आ रही है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर हुआ है। उमेश पाल हत्याकांड मामले से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसमें पांच लाख इनामी असद का एनकाउंटर किया गया है। अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर की खबर सामने आ रही है। यूपी के झांसी में असद गुलाम का एनकाउंटर हुआ है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद अहमद और गुलाम को पुलिस ने झांसी में मार गिराया है। शूटआउट के बाद से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद अहमद और गुलाम को पुलिस ने झांसी में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि झांसी में पुलिस ने दोनों को मार गिराया है। माफिया Atiq Ahmed के बेटे असद को काफी दिनों से पुलिस खोजबीन कर रही थी। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अतीक के बेटे असद की एनकाउंटर की खबर सामने आ रही है। यूपी के झांसी में असद और गुलाम का एनकाउंटर हुआ है। शूटआउट के बाद से फरार था असद। बता दें, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद अहमद और गुलाम को पुलिस ने झांसी में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि झांसी में पुलिस ने दोनों को मार गिराया। माफिया Atiq Ahmed के बेटे असद को काफी दिनों से पुलिस खोजबीन कर रही थी। असद और गुलाम पर पुलिस ने पांच लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर की खबर आपको बता रहे हैं। बता दें, मुख्य आरोपी असद की तलाश में पुलिस लंबे समय से जुटी हुई थी। वहीं अब असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड मामले से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। पांच लाख इनामी असद का एनकाउंटर किया गया है। अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर की खबर सामने आ रही है। बता दें, यूपी के झांसी में असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया है। बता दें, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद अहमद और गुलाम को पुलिस ने झांसी में मार गिराया है। बताया जा रहा है कि झांसी में दोनों पुलिस ने दोनों को मार गिराया है। माफिया Atiq Ahmed के बेटे असद को काफी दिनों से पुलिस खोजबीन कर रही थी। वहीं लंबे अरसे बाद पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। बता दें, असद और गुलाम पर पुलिस ने पांच लाख रुपए का इनाम रखा था। यूपी के झांसी में असद गुलाम का एनकाउंटर किया गया है। शूटआउट के बाद से असद फरार था, जिसके बाद आज एनकाउंटर कर दिया गया है। उमेश पाल हत्याकांड मामले में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर किया गया है।
अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर की खबर आपको बता रहे हैं। बता दें लंबे समय से फरार चल रहा था अतीक। और प्रयागराज से हमारे संवाददाता पवन हमसे जुड़ चुके हैं। पवन, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। यह एनकाउंटर कहां किया गया है, क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आ रही है?
किया, जिनको चौदह दिन के लिए रिमांड के लिए जज ने कहा है कि उनको चौदह दिन के लिए रिमांड पर भेजा जाए।
जी बिल्कुल मयूरी, अभी थोड़ी देर पहले खबर सामने आई है का ये खबर सामने आई है कि उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी Atiq Ahmed के बेटे असद तथा गुलाम मोहम्मद को झांसी में एनकाउंटर में पुलिस ने मार गिराया है।
हालांकि जो है जो अतीक के अधिवक्ता है वो लगातार भागते रहे, जिनकी तबीयत गिर रही है, उनका प्रेशर चल रहा है, इनके जो है मेडिकल रिमांड को जो है कम किया जाए।
जी
तो निश्चित रूप से ये सबसे बड़ी खबर है आज की, क्योंकि आज Atiq Ahmed और अशरफ को नैनी सेंट्रल जेल से पुलिस द्वारा कोर्ट में पेश किया गया है और वहां पर पुलिस द्वारा अतीक और अशरफ को रिमांड पर लिया गया है।
अतीक कहाँ चला गया है? तो एक तरफ जो है अतीक के यहाँ पेशी हो रही है, मेडिकल रिमांड कम हो रही है, दूसरी तरफ इस पर प्रमुख आरोपी उनके बेटा असद और उमेश गुलाम को काम समाप्त कर दिया। तो पूरी तरह से जो पुलिस की टीम है लगातार आरोपियों को ढूंढने का प्रयास कर रही है।
तो आज उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी बनाए गए
अब वो इंतजार में
जी
Atiq Ahmed के बेटे असद को पुलिस ने मुठभेड़ में मार गिराया है और इस मुठभेड़ के दौरान गुलाम मोहम्मद के भी मौत होने की खबर सामने आ रही है।
इंतजार नहीं किया कि आज कोर्ट में पेशी होगी, स्पेशल टीमें जो असद को ढूंढने के लिए झांसी
तो आज उमेश पाल के परिवार के लिए ये सबसे बड़ी खबर है, क्योंकि बीते पैंतालीस दिन पहले से लगातार पुलिस इन आरोपियों की तलाश में जुटी
लगाई गई थी, पुलिस स्पेशल टीमों ने उसकी घेराबंदी की और आज जो है उमेश पाल हत्याकांड के
जी
हुई थी और आज इन दोनों का झांसी पुलिस में झांसी पुलिस द्वारा और प्रयागराज पुलिस और तथा उत्तर प्रदेश एस टी एफ द्वारा मुठभेड़ में मार गिराया गया है। तो ये सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। जी मयूरी।
पवन, एनकाउंटर की स्थिति क्यों बनी? क्या कोई फायरिंग हुई, जवाबी फायरिंग हुई?
जी बिल्कुल, देखिए मयूरी, अभी तक ये सारी बातें जितनी भी हैं अभी तक सार्वजनिक रूप से आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं हो पाई है कि किस तरीके से असद और गुलाम मोहम्मद की मुठभेड़ हुई है। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी बात अभी तक सामने आई है कि बीते दिनों पहले जब पुलिस द्वारा Atiq Ahmed के बहनोई अखलाक को मेरठ से गिरफ्तार किया गया था, तब से पुलिस लगातार अखलाक से बातचीत कर रही थी, उससे पूछताछ की, तो पूछताछ के दौरान ही पुलिस को ये क्लू मिले थे कि असद और गुलाम मोहम्मद झांसी में ही मौजूद हैं।
जी
तब से पुलिस की टीमें लगातार असद और गुलाम मोहम्मद की तलाश कर रही थी और अभी कुछ ही देर पहले इन दोनों की पुलिस से मुठभेड़ हुई है और जवाबी कार्रवाई में दोनों मौत के काल के गाल में समा गए हैं। तो निश्चित रूप से उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद का इनकाउंटर आज की सबसे बड़ी खबर है, क्योंकि आज उमेश पाल हत्याकांड मामले में पुलिस अतीक और अशरफ को नैनी सेंट्रल जेल से ले जाकर कोर्ट में पेश की है। क्योंकि इस पूरे खबर में सबसे महत्वपूर्ण ये भी है कि कल उमेश पाल की मां ने साफ तौर पर इसका आरोप लगाया था प्रयागराज पुलिस पर, उत्तर प्रदेश सरकार पर कि अभी हमारे परिवार को न्याय नहीं मिल रहा है।
जी
अब आज जिस तरीके से पुलिस अतीक और अशरफ को कोर्ट पे पेश कर रही है और पेश करने के बाद इस तरीके से पुलिस को रिमांड मिली है और वहीं इसी बीच असद और गुलाम मोहम्मद के एनकाउंटर की खबर सामने आती है, तो निश्चित रूप से ये बड़ी खबर है। और उमेश पाल के जो परिवार है कहीं न कहीं उनको इससे एक संतुष्टि मिलेगी कि उमेश पाल के दिन दहाड़े हत्या के मुख्य आरोपी को आज पुलिस ने मुठभेड़ में मार गिराया है।
जी
जी मयूरी।
पवन, अगर देखें उमेश पाल हत्याकांड के बाद पुलिस पर तमाम सवाल खड़े हो रहे थे, यही कहा जा रहा था कि मुख्य आरोपी अभी तक नहीं पकड़े जा रहे हैं, वही अब एनकाउंटर कर दिया गया है, तो इसको बड़ी कार्रवाई मानी जाए।
जी बिल्कुल, बड़ी कार्रवाई बिल्कुल मानी जाएगी, क्योंकि इस पूरे हत्याकांड के सामने आ, के समय का अगर हम तस्वीरों की बात करें तो असद का चेहरा मुख्य रूप से सामने उस सी सी टी वी फुटेज में देखा गया था, जब दिन दहाड़े गोली और बम चलाए जा रहे थे भरे बाजार में, जब अधिवक्ता उमेश पाल को दिन दहाड़े गोली और बम मारे गए थे और उस घटना के दौरान उमेश पाल के साथ दो सुरक्षा कर्मियों की भी मौत हुई थी।
जी
तो निश्चित रूप से यह ट्रिपल मर्डर और इसका जो आरोपी है असद, वो मुख्य रूप से इस घटना का आरोपी बनाया गया था। उसकी तस्वीरें सामने आई थी, तमाम सोशल मीडिया पर तमाम वो सी सी टी वी फुटेज सामने आए थे जिसमें असद का चेहरा साफ तौर पर देखा गया था और इस घटना का मुख्य आरोपी असद को बनाया गया था। तो आज झांसी में जिस तरीके से पुलिस की असद से मुठभेड़ हुई है, उसकी मौत की खबर सामने आई है, तो निश्चित रूप से सबसे बड़ी खबर है।
जी
और उमेश पाल हत्याकांड के आज मुख्य आरोपी को पुलिस ने मार गिराया है। तो कहीं ना कहीं जैसे अभी थोड़ी देर पहले जब खबरों की बात थी तो चल रहा था, कहा जा रहा था कि पैंतालीस दिन बीत जाने के बाद भी अभी तक पुलिस की कार्रवाई कहीं ना कहीं जीरो दिख रही है, लेकिन आज जिस तरीके से पुलिस ने अतीक और अशरफ को कोर्ट में पेश किया है और असद तथा गुलाम मोहम्मद के साथ मुठभेड़ की खबर सामने आई है, तो निश्चित रूप से उमेश पाल हत्याकांड को लेकर पुलिस की यह सबसे बड़ी कार्रवाई कही जा रही है। जी।
जी धन्यवाद पवन तमाम जानकारियों के लिए। बता दें उमेश पाल हत्याकांड में बड़ी कार्रवाई की गई है, Atiq Ahmed के बेटे असद का एनकाउंटर कर दिया गया है।
हमारे संवाददाता सागर हमसे जुड़ चुके हैं। सागर, Atiq Ahmed के बेटे असद का एनकाउंटर कर दिया गया है।
जी देखिए तो आपको कि उमेश पाल हत्याकांड से जुड़ी बहुत बड़ी खबर है आज के लिए। यूपीएसटीएफ ने झांसी में इन दोनों को मार गिराया, जिसमें से अतीक का बड़ा बेटा था असद, जो कि शूटआउट में शामिल था, और उसके साथ ही जो गुलाम था वो शूटर था। तो कुल मिला के यूपीएसटीएफ ने वहां पे घेराबंदी करी। उसके बाद से यूपीएसटीएफ कई दिनों से तलाश में लगी हुई थी, क्योंकि इसके ऊपर पांच लाख का इनाम रखा गया था दोनों के ऊपर। और फिलहाल अभी भी कुछ लोग और फरार हैं, जिसमें Atiq Ahmed की बीवी भी शामिल है। और फिलहाल Atiq Ahmed को आज साबरमती जेल से प्रयागराज लाया गया, नैनी जेल। उसके बाद इसकी आज पेशी भी है और कुल मिलाकर जो उसका भाई है अशरफ, उसकी भी पेशी है। तो कहीं ना कहीं देखिए Atiq Ahmed के परिवार के लिए बुरी खबर तो है, लेकिन जो हमारे सुरक्षाकर्मी हैं, यूपीएसटीएफ के सुरक्षाकर्मी हैं और तमाम जो जांच एजेंसियां, उनके लिए बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि उन्होंने जो असद था कई बीते कई दिनों से फरार चल रहा था, उसकी तलाश में यूपीएसटीएफ ने कई जिलों के खाक मारे, चाहे बनारस हो, चाहे कानपुर हो, और चाहे इलाहाबाद हो, चाहे लखनऊ हो। उसके बावजूद भी इसकी सूचना नहीं मिली थी। लखनऊ में भी हाल ही में यूपीएसटीएफ ने छापेमारी करी थी असद के अपार्टमेंट में, लेकिन उन्हें कोई कुछ हासिल नहीं हुआ था, केवल उन्हें दो गाड़ियां हासिल हुई थी। इसके साथ ही बता दूं कि आपको असद असद का मार गिराना भी बिल्कुल बिल्कुल कुल मिला के जरूरी था, क्योंकि बहुत बड़ा अपराधी था और Atiq Ahmed का बेटा था, बड़ा बेटा था, तो कहीं ना कहीं इसमें एक अपराधी वाले लक्षण शुरुआत से ही नजर आ रहे थे और यूपीएसटीएफ को बहुत बड़ी सफलता मिली है। देखने वाली बात यह है कि जो भी फरार अपराधी जो घूम रहे हैं खुलेआम, उन पर क्या असर पड़ता है, क्या वो समर्पण करते हैं या फिर यूपीएसटीएफ उन्हें भी मार गिराती है। जी
सागर, योगी सरकार का कहना कहीं ना कहीं सही दिख रहा है, माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे, माफिया मिट्टी में मिलते नजर आ रहे हैं।
आ, जी बिल्कुल, बता दूं आपके कि सीएम योगी ने साफ साफ मंच पे कहा था कि जो भी माफिया है, जो भी गुर्गे हैं, उन्हें मिट्टी में मिला देंगे। और फिलहाल एक कल Atiq Ahmed का जो बयान आया है, उन्होंने मीडिया के सामने उसने बयान दिया था जब वो प्रयागराज से चल रहा था नैनी जेल की तरफ, तो मीडिया को उसने एक बयान दिया था कि उसका परिवार बुरी तरह से बर्बाद हो गया है और मिट्टी में क्या मिला, वो खुद ही मिट्टी में मिल गया है और सरकार ने उसे पूरी तरह से रगड़ दिया गया है।
जी
तो कुल मिला के देखा जाए तो एक बहुत बड़ा संदेश है Atiq Ahmed के लिए, और जो Atiq Ahmed के से जुड़े लोग हैं, और चाहे Atiq Ahmed के जैसे लोग हो, चाहे मुख्तार अंसारी हो, तमाम जो माफिया लोग हैं यूपी में, माफियाओं की कमी नहीं थी, एक दौर था, लेकिन अब जो माफिया हैं वो कुल मिला के पूरी तरह से शांत बैठ चुके हैं। और मुझे ये लगता है कि जो Atiq Ahmed के ऊपर जो बयान दिया गया था सीएम योगी द्वारा कि मिट्टी में मिला देंगे, ये सच साबित हो रहा है। क्योंकि देखिए इससे पहले भी दो इनकाउंटर हुए, जिसमें एक ड्राइवर भी मारा गया था जो भी शूट आउट में शामिल था, उसकी भी मौत हो गई थी, और उसके बाद जो दूसरा व्यक्ति था उसकी भी मौत हो गई थी।
जी
आज ये चौथे चौथी इनकाउंटर है। कुल मिला के देखिए कि चार लोग अब तक जो है ढेर हो चुके हैं। यूपीएससी बहुत ही बेहतर कार्य कर रही है, क्योंकि लगातार जो एडीजी एडीजी एसटीएफ है, यूपीएसटीएफ के अमिताभ यश, वो अपना डेरा चाहे इलाहाबाद हो चाहे अन्य जिले हों, वहां पर जमाए हुए हैं, अपने सूचना तंत्र को पूरी तरह से मजबूत किए हुए हैं। कुल मिला के अगर देखा जाए तो यूपीएसटीएफ ने बहुत बड़ा एक्शन लिया और मुझे लगता है कि आगे भी यूपीएसटीएफ लगातार एक्शन लेगी, क्योंकि गुपचुप तरीके से लगातार असद जो है कहीं ना कहीं फरार चल रहा था।
जी
लेकिन हाँ, एस टी एफ ने पूरी तरह से जो भी हत्याकांड है, इसका जो भी हत्या से जुड़े लोग थे उनको मार गिराया है।
जी
और मुझे ये लगता है कि जहाँ तक एस टी एफ और भी लगातार जो और भी फरार लोग हैं उनकी तलाश में जुटी हुई है और जहां तक ये लगता है कि वो शायद पकड़े नहीं जाएंगे, वो उन्हें शायद मिट्टी में ही मिला दिया जाएगा। जिस तरह से अभी इससे पहले भी जो ड्राइवर था वो मिट्टी में मिला दिया गया और आज जो है असद है, अतीक का बड़ा बेटा, कहीं ना कहीं कयास ये लगा जा रहे लगाए जा रहे थे कि असद शायद गिरफ्तार गिरफ्तार इनकाउंटर से बचने के लिए समर्पण कर सकता है। लेकिन हाँ, लगातार यूपीएसटीएफ उसकी खोज में थी, सूचना तंत्र मजबूत की थी और मुखबिर तंत्र को पूरी तरह से मजबूत किया हुआ था। और लेकिन हाँ, एस टी एफ को लगा कि शायद वो आत्मसमर्पण कर पाए कोर्ट में, तो कुल मिलाकर पूरी तरह से घेराबंदी की गई। और आज जो है झांसी में तड़के सुबह असद और उसके साथी जो है, शूटर था जो शूट आउट में शामिल था, उसको मार गिराया। जी
जी सागर, एक तरफ कोर्ट ने Atiq Ahmed का फैसला सुरक्षित रखा है, दूसरी तरफ माफ कीजिएगा कोर्ट ने सात दिन की रिमांड मंजूर कर ली है, वहीं दूसरी तरफ असद का एनकाउंटर कर दिया गया है।
जी देखिए मयूरी, साथ साथ आपको बता दूं कि असद का एनकाउंटर जो है आज बहुत बड़ी खबर है यूपीएसटीएफ के लिए, क्योंकि लगातार यूपीएसटीएफ इसके पीछे पड़ी हुई थी। और वहीं दूसरी तरफ आज आ, साबरमती जेल से कल आ, इसको प्रयागराज लाया गया है Atiq Ahmed को और उसके भाई को बरेली जेल से अशरफ को भी उमेश पाल हत्याकांड में दोनों की पेशी हुई थी और कोर्ट ने इन्हें रिमांड दे दी है। फिलहाल वकीलों की तरफ से जो जो Atiq Ahmed के वकील थे, अशरफ के वकील थे, उनकी तरफ से ये एक याचिका डाली गई थी, एक अनुरोध किया गया था कोर्ट से कि उन्हें रिमांड की जो अवधि है वो कम किया जाए, लेकिन कोर्ट ने पूरी तरह से हर चीज को माहौल देखते हुए रिमांड की अवधि रखी है। और कहीं ना कहीं देखिए, अब जिस तरह से कल एक बयान आया था Atiq Ahmed का कि वो कह रहा था कि उसे रगड़ दिया गया है, तो कुल मिला के अब पुलिस ने, यूपीएससी अपने सी एम योगी सरकार ने कुल मिला के रगड़ने का काम तो इससे पहले भी शुरू कर दिया था, जब दो लोगों का शूट आउट हुआ था, दो लोग इनकाउंटर में मारे गए थे। और आज की बात है कि आज सुबह तड़के जब दो लोग, असद और उसका जो साथी है शूटर गुलाम, उसकी जब इनकाउंटर में मौत हो गई, जब इनकाउंटर में ढेर कर दिए गए, तो फिलहाल रगड़ने वाला काम अगर देखा जाए तो वो बिल्कुल बहुत बेहतर तरीके से जारी है।
जी
सी एम योगी की सरकार बहुत बेहतर कार्य कर रही है, यूपीएससी अभी बहुत बेहतर कार्य कर रही है। फिलहाल रिमांड की अवधि है, रिमांड अब पुलिस लेगी, पुलिस हिरासत में Atiq Ahmed आएगा। उसके बाद देखना ये भी होगा कि जहां एक तरफ Atiq Ahmed असद की मौत से गमगीन भी होगा और उसकी एक जो बीवी है वो फरार चल रही है, तो कहीं ना कहीं देखिए Atiq Ahmed पे एक एक इमोशनली एक अटैक भी पड़ सकता है कि उसे लग सकता है कि अब उसका बेटा भी नहीं रहा, जो बेटा जिस बेटे पे उसने ख्वाब देखे थे कि उसे एक माफिया बनाया गया, लेकिन उस माफिया को यूपी सरकार ने, यूपीएसटीएफ ने मिट्टी में मिला दिया गया है और रगड़ दिया गया है।
जी जी
तो फिलहाल अतीक के लिए एक बहुत बुरी बुरा दिन तो साबित हो ही रहा है, क्योंकि बुरा दिन तो अब चल ही रहे हैं, क्योंकि एक, एक दौर था Atiq Ahmed का जब Atiq Ahmed के ऊपर केस हुआ करते थे, आठ जजों ने अपना ट्रांसफर ले लिया था, उस केस को ट्रांसफर कर दिया था और जो नौवें जज थे, नौवें जज के कारण ही उमेश पाल जब अपहरण किया गया था, नौवें जज के कारण ही एक पूरे मात्र एक सौ एक केस थे Atiq Ahmed के ऊपर और एक केस में अभी उसे उम्र कैद की सजा हुई है। वो साबरमती जेल में था और साबरमती जेल से उसे यूपीएसटीएफ, यूपी पुलिस प्रयागराज लाई, प्रयागराज से नैनी जेल लाई, नैनी जेल से आज सुबह उसे शिफ्ट, नैनी जेल से पुलिस पूरी पूरी पुलिस प्रोटेक्शन में उसे कोर्ट के सामने सी जी एम कोर्ट में हाजिर किया गया और कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है कि अभी फैसला सुरक्षित रखा गया है। फिलहाल रिमांड अवधि में है और पुलिस और यूपीएससी और तमाम जो जांच एजेंसियां हैं अब इसका खुलासा करेंगी और पूछताछ में खुलासे होंगे।
जी
और फिलहाल आपको एक, एक बार और बता दूं मयूर कि अभी तक तकरीबन सौ करोड़ से ज्यादा संपत्ति ई डी ने इसकी जब्त की है और सात सौ करोड़ से ज्यादा संपत्तियों को कुर्क किया गया।
जी
तो कहीं ना कहीं देखिए एक बात यह भी है कि लगातार बीस साल तक ये विधायक और सांसद रहा, उसके बावजूद शुरुआत में इसकी संपत्ति तीन करोड़ थी, फिर पच्चीस करोड़ हुई, उसके बाद इसने जब आखिरी इलेक्शन लगा और अपने हलफनामे में पच्चीस करोड़ का एक चल अचल संपत्ति दिखाई।
जी सागर, आप बने रहिएगा हमारे साथ।
उसके बाद अभी।
हमारे सहयोगी कलीम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कलीम, बड़ी कार्रवाई की गई है, असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। कैसे इसकी लोकेशन ट्रेस की गई थी, क्योंकि इनके पुराने सारे सिम बंद थे?
देखिए, जिस तरीके से असद की लोकेशन ट्रेस की जा रही थी, क्योंकि असद जो है काफी समय से फरार था और इसका जो सी सी टी वी फुटेज सामने आया था उमेश पाल हत्याकांड में, क्योंकि जब एस टी एफ इसमें लगी हुई थी और लगातार इनके ऊपर आरोप प्रत्यारोप भी लग रहे थे।
जी
अभी हाल ही के दिनों में एक खुलासा हुआ था, जिस तरीके से एस टी एफ ने खुलासा किया था कि जो छोटा बेटा है जिसको बाल गृह में रखा गया है, उसने कुछ सिम खरीदे थे अपने दोस्तों के नाम पर।
जी
उन सिमों का पूरा इस्तेमाल किया जा रहा था। जो इस उमेश पाल हत्याकांड में लोग शामिल थे वो सभी लोग उन सिमों का इस्तेमाल कर रहे थे, जिसमें कई खुलासे भी हुए थे। उसी कहीं ना कहीं यह अंदाजा लगाया जा जो सिम इस्तेमाल किए गए थे उन्हीं सिमों के आधार पर एस टी एफ को इसका इनपुट मिला। उसके बाद झांसी पुलिस अलर्ट हुई और दोनों के बीच जब मुठभेड़ हुई है तभी असद और गुलाम को एस टी एफ ने इस मुठभेड़ में मार गिराया। लेकिन जो इस बड़ी बात है कि आज जिस तरीके से अतीक और अशरफ को कोर्ट में पेश किया जा रहा था, उसी दौरान ये खबर आई कि असद का इंकाउंटर हो गया।
जी
लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से इसमें जो बात सामने आ रही है कि शाइस्ता परवीन ने जिस तरीके से कोर्ट में एक रीट दायर की थी अपने बेटों को लेकर के, लेकिन जो सूत्रों का कहना है कि जब शाइस्ता परवीन ने सी सी टी वी फुटेज देखा था उमेश पाल हत्याकांड का असद को लेकर के, तब कहा था कि असद अभी बच्चा है, उसको इस हत्याकांड में नहीं घसीटना चाहिए।
जी
जिस पर अतीक ने जो उसको जवाब दिया था कि ऐसा जो सूत्रों का कहना है, क्योंकि जो लोग पकड़े गए थे उनमें जो खुलासे हुए उनमें से जो इनपुट मिल रहे थे उसमें अतीक ने फटकार भी लगाई थी।
जी
लेकिन जिस तरीके से असद पर इनाम जारी हुआ था तो असद कभी बताया जा रहा था कि नेपाल में है, कभी बताया जा रहा था कि यूपी में ही कहीं छुपा हुआ है, एम पी भी एस टी एफ की टीम गई थी। लेकिन आखिरकार आज यूपी एस टी एफ की टीम को एक बड़ी सफलता भी लगी है, क्योंकि इसका डर अतीक के चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था जब उसको साबरमती जेल से यूपी लाया जा रहा था, क्योंकि आज उसकी कोर्ट में पेशी भी है और उसका फैसला भी सुरक्षित रखा गया है।
जी जी कलीम, अगर देखें शाइस्ता प्रवीण लंबे समय से फरार चल रही हैं, तो अब बेटे का एनकाउंटर हो गया है और Atiq Ahmed को रिमांड पर भेज दिया गया है, लग, लगातार छापेमारी की कार्रवाई की जा रही है, तो क्या लगता है वो अब सामने आ सकती हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरीके से साल दो हज़ार पंद्रह में राजू पाल हत्याकांड का जो आरोपी था वो अठारह साल बाद खुद को सरेंडर कर देता है, तो कहीं ना कहीं शाइस्ता परवीन भी अब इस मामले में कहीं ना कहीं सरेंडर कर सकते हैं।
जी
लेकिन पुलिस जो है उनके ऊपर लगातार निगाह बनाए हुए हैं, उनके कई ठिकानों पर छापेमारी भी कर रही है, क्योंकि पुलिस का मानना है कि जिस तरीके से सरेंडर अगर करें, सरेंडर करने से पहले ही उनकी गिरफ्तारी हो, क्योंकि कोर्ट के बाहर भी पुलिस सिविल ड्रेस में अपना पहरा लगाए हुए है, क्योंकि उनका कहीं ना कहीं इसमें साफ कहा जा सकता है, क्योंकि अट्ठारह साल बाद जिस तरीके से कवि ने सरेंडर किया तो उसमें एक एजेंसियों का भी फेलियर साबित हुआ था, तो इसमें शाइस्ता परवीन में वो अपना फेलियर नहीं देना चाहती है, इसलिए वो पूरी तरीके से छापेमारी भी कर रही है और शाइस्ता परवीन को गिरफ्तार करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाहती है।
जी
तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि जिस तरीके से आज असद का इनकाउंटर हुआ है तो इसको लेकर के शाइस्ता परवीन पर भी निगाह तेज हो गई है कि वो कहीं सरेंडर ना कर दे, उससे पहले ही उनकी गिरफ्तारी की जा सके।
जी कलीम, उमेश पाल हत्याकांड के बाद लगातार पुलिस पर तमाम सवाल खड़े हो रहे थे कि मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जा रहे हैं, अब असद का एनकाउंटर कर दिया गया है जो मुख्य आरोपी थे, तो कहीं ना कहीं इसको बड़ी कार्रवाई मानी जाए।
जी बिल्कुल कहा जा सकता है कि ये बड़ी कार्रवाई, क्योंकि जिस समय उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम दिया गया था उस समय विधानसभा में सत्र की कार्रवाई चल रही थी। उस सत्र की कार्रवाई के बीच में अखिलेश यादव ने इस मुद्दे को उठाया था कि यूपी में अपराधी बेलगाम हो चुके हैं, जिस पर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी एक बड़ा बयान दिया था कि यूपी में जो अपराधी किस्म के व्यक्ति हैं उनका बोलबाला खत्म किया जाएगा और उनका इस्तकबाल भी खत्म करने को लेकर उनको मिट्टी में मिलाने की बात कही गई थी। तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वादा किया था उस वादे पर वो खरे उतर रहे हैं, क्योंकि उमेश पाल हत्याकांड यूपी का एक बड़ा हत्याकांड था और इसमें अब तक चार लोगों को ढेर किया जा चुका है। लेकिन और इसी मामले के बाद जो राजू पाल हत्याकांड का मुख्य आरोपी कवि था वो फरार चल रहा था, पुलिस के पास उसकी फोटो नहीं थी, लेकिन जब उसके ऊपर एक लाख का इनाम भी जारी हुआ था तब कहीं जाकर के उसने खुद को कोर्ट में सरेंडर भी किया था।
जी
तो कहीं ना कहीं साफ कहा जा सकता है कि जिस तरीके से ये जो कार्रवाई हो रही है, कार्रवाई को लेकर के इस हत्याकांड से जुड़े हुए सभी अपराधी डरे हुए हैं और वो खुद को सरेंडर करने के पीछे भी लगे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं शाइस्ता परवीन भी अब इस असद एनकाउंटर के बाद खुद को सरेंडर करने की कोशिश कर सकती हैं, लेकिन जो पुलिस है वो लगातार निगाह बनाए हुए हैं, उनको सरेंडर करने से पहले गिरफ्तारी की कोशिश भी कर सकती है।
जी जी कलीम, जुर्म की दुनिया में राज करने वाला Atiq Ahmed, खबर आ रही है कि कोर्ट में बेहोश हो गया है।
देखिए, जिस तरीके से अतीक को कल साबरमती से जब नैनी जेल प्रयागराज लाया गया था, तब जो अतीक के बोल थे, क्योंकि इससे पहले जब अतीक को लाया गया था तब अतीक के चेहरे पे जो एक रौनक दिख रही थी और उसका उसके जुबान से जो बात निकल रही थी कि शेर कभी डरता नहीं है, लेकिन जिस तरीके से कार्रवाइयां हो रही थी, बुलडोजर चल रहे थे, तो कहीं ना कहीं अब उसके अंदर डर भी दिख रहा था।
जी
और जब कल नैनी जेल में शिफ्ट किया जा रहा था तब उसके जुबान से जो बात निकली थी तो वो जुबान साफ कह रही थी कि Atiq Ahmed पूरी तरीके से अब डर चुका है, क्योंकि उसने कहा था कि जिस तरीके से यूपी के सी एम ने कहा था कि बदमाशों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा, तो उसने कहा था कि मिट्टी में तो मैं मिल ही चुका हूं, क्योंकि उसकी सारी संपत्ति जब्त की जा रही है और जो संपत्तियां हैं और जो घर का पूरा परिवार है वो फरार है। तो कहीं ना कहीं अतीक के अंदर भी पूरा डर साफ दिख रहा है कि जिस तरीके से दहशत थी वो दहशत अब उसकी खत्म होती हुई नजर आ रही है।
कलीम, डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने यूपी एस टी एफ को बधाई दी है।
देखिए, जिस तरीके से जो अब वार पार्टीवाद जो वार पलटवार जो चल रहा है, क्योंकि जिस तरीके से सपा इस मामले को लेकर के काफी जो है शोर उठाए थे कि जो अपराधी हैं वो बेलगाम हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं इस घटना के बाद से जो यूपी सरकार है, जो उसके मंत्री हैं, वो भी अब इस मामले को लेकर के बधाई इसलिए दे रहे हैं क्योंकि जो जुबान दी गई थी विधानसभा सत्र कार्रवाई के बीच में, वो जुबान पूरी हुई, क्योंकि जितने भी अपराधी थे वो इसमें या तो गिरफ्तार हो चुके हैं या फिर ढेर हो चुके हैं, क्योंकि इस हत्याकांड को अंजाम देने के लिए टोटल तेरह बदमाशों की टीम पहुंची थी, जिसमें बताया जा रहा था कि छह बदमाश इस घटना को अंजाम दे रहे थे, जबकि सात बदमाश कवर करने के लिए खड़े थे कि वो ये चाह रहे थे कि उमेश पाल इस मामले में कहीं भी कहीं से सेफ ना हो सके, अगर एक टीम से बचता है तो दूसरी टीम उसको ढेर करेगी।
जी
तो इस मामले में दो सिपाही जो गनर थे वो भी शहीद हो गए थे।
जी
फिलहाल इस घटना के बाद से पुलिस भी पूरी तरीके से निगाह बनाई थी।
असद के एनकाउंटर को लेकर यूपी एस टी एफ को बधाई दी है केशव प्रसाद मौर्य ने। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, यूपी एस टी एफ को बधाई देता हूं, श्री उमेश पाल एडवोकेट और पुलिस के जवानों के हत्यारों को यही जश्न होना था, यही हश्र होना था। बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, लगातार आपको बता रहे हैं, उमेश पाल हत्याकांड में बड़ी कार्रवाई की गई है, असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। बता दें कि बड़ी कार्रवाई की गई है। उमेश पाल हत्याकांड में फरार माफिया अतीक के बेटे असद और उनके सहयोगी गुलाम को यूपी एस टी एफ ने एनकाउंटर में मार गिराया है। दोनों पर पांच लाख रुपए का इनाम घोषित था। इनका एनकाउंटर झांसी में किया गया। एस टी एफ का दावा है कि इनके पास से विदेशी हथियार भी बरामद हुए हैं। इस एनकाउंटर के संबंध में यूपी पुलिस ने जानकारी दी कि असद पुत्र Atiq Ahmed और गुलाम पुत्र मकसूदन दोनों प्रयागराज के उमेश पाल हत्याकांड में वांटेड थे। इन दोनों ने आरोपियों पर पांच पांच लाख रुपए का इनाम था। बता दें, झांसी में डी एस पी नावेंदु और डी एस पी विमल ने नेतृत्व में यूपी एस टी एफ टीम के साथ मुठभेड़ में मारे गए। दोनों के पास विदेशी हथियार भी बरामद किए गए हैं। बता दें, ये आरोपी लंबे समय से फरार चल रहे थे, जिसमें बड़ी कार्रवाई की गई है। उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी और बाहुबली Atiq Ahmed का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया है। हत्याकांड में शूटर गुलाम की भी मौत हो गई थी। और इस खबर पर हमारे संवाददाता कलीम हमसे जुड़े हुए हैं। कलीम, उमेश पाल हत्याकांड में बड़ी कार्रवाई की गई है, असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। क्या उमेश पाल के परिजनों का कोई बयान सामने आया है?
देखिए, जिस तरीके से जब इस मामले में पहली कार्रवाई की गई थी, जब घेर किया गया था और अतीक को सजा मिली थी उम्र कैद की, तब जो परिजनों का कहना था, उन्होंने जो मांग की थी सरकार से कि वो इस सजा से संतुष्ट नहीं है, क्योंकि जब Atiq Ahmed को उम्र कैद की सजा सुनाई गई तब जो उमेश पाल की पत्नी और उसकी मां ने जो गुहार लगाई थी यूपी के मुख्यमंत्री से कि इनको सजाए मौत मिलनी चाहिए, उसके साथ ही जिसने इस घटना को अंजाम दिया है, जो अतीक का बेटा असद था और इस घटना में जो लोग भी शामिल थे उनकी मौत की मांग की गई थी।
जी
तो कहीं ना कहीं इस अभी जो उन परिजन है उमेश पाल के, उनकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, लेकिन कहीं ना कहीं साफ कहा जा सकता है कि उनके चेहरे पर अब खुशी की लहर है, क्योंकि उनको अब इस मामले में इंसाफ मिल चुका है। लेकिन जो अभी इस मामले में अभी फरार हैं उनकी भी तलाश के लिए एस टी एफ की टीम लगी है, लेकिन सवाल उठता है क्या वो सरेंडर कर पाएंगे या फिर वो भी पुलिस की गिरफ्त में आएंगे।
कलीम, Atiq Ahmed ने ये बात कही थी कि उसके परिवार को खतरा है और अभी भी ये सवाल उठता है कि शाइस्ता परवीन कहाँ है, गुड्डू मुस्लिम कहाँ है।
देखिए, जिस तरीके से जब दो नाबालिग बेटों को जब वो जेल भेजा गया था बाल गृह में, क्योंकि जो उसमें खुलासा हुआ था कि जो नाबालिग बेटा है उसने ही सिम खरीदे थे इस घटना को अंजाम देने से पहले, कि जो सभी शूटर थे वो आपस में किस तरीके से कनेक्ट होंगे। क्योंकि जब शाइस्ता परवीन ने इस मामले में एक रीट दायर की थी कि उनको बच्चों से खतरा है, और इतना ही नहीं, शाइस्ता परवीन ने एक बड़ा आरोप भी लगाया था प्रयागराज के पुलिस कमिश्नर और एस टी एफ के ए डी जी यश के खिलाफ, क्योंकि उनका कहना था कि इन लोगों ने सुपारी ली हुई है, लेकिन ऐसा नहीं था, क्योंकि वो अपनी कार्रवाई कर रही थी, लगातार छापेमारी भी कर रही थी। पहले बताया जा रहा था कि बेटे फरार हैं और इस मामले को जब कोर्ट ने सुनवाई की उसके बाद मालूम हुआ कि बेटे गिरफ्तार हुए और उनको बालगृह भेज दिया गया।
जी कलीम, बने रहिएगा आप हमारे साथ, कलीम बने रहिएगा।
लेकिन
मैं आपको एक अपडेट बताना चाह रही हूँ। उमेश पाल हत्याकांड में बता दें कि सात दिन की रिमांड दी गई Atiq Ahmed को। वहीं Atiq Ahmed को जब अपने बेटे के एनकाउंटर की खबर मिली तो वो फूट फूट कर रोने लगा। बता दें कि कल से ही कहा जा रहा था कि Atiq Ahmed की तबीयत बिगड़ी है, बी पी बी पी उसका बिगड़ा हुआ है, तबीयत लगातार खराब बताई जा रही थी। वहीं अब जब खबर बेटे के एनकाउंटर के सामने आई तो फूट फूट कर Atiq Ahmed रोने पर लगा और बेहोश हो गया। बड़ी खबर आपको हम लगातार बता रहे हैं। बता दें कि यूपी एस टी एफ ने असद का एनकाउंटर कर दिया है। वहीं जब ये खबर Atiq Ahmed को मिली तो अपने बेटे की इस खबर से Atiq Ahmed को जब ये खबर मिली कि उसके बेटे का एनकाउंटर हो चुका है तो Atiq Ahmed फूट फूट कर रोने लगा। बता दें कि रोते रोते Atiq Ahmed कोर्ट में ही बेहोश हो गया। लगातार Atiq Ahmed की कल से ही तबीयत खराब बताई जा रही थी, बी पी खराब बताया जा रहा था। वहीं अब बेटे की खबर से Atiq Ahmed रो रो कर उसका बुरा हाल है। Atiq Ahmed कोर्ट परिसर में ही बेहोश हो गया। लगातार हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। बता दें कि शूटआउट के बाद से ही असद फरार चल रहा था, जिसके बाद आज उसका एनकाउंटर कर दिया गया है।
बता दें कि लगातार यूपी एस टी एफ असद की खोजबीन में जुटी हुई थी। लगातार खबरें सामने आ रही थी कि असद कभी नेपाल में है, कभी कुछ, कहीं से भी कोई जानकारी नहीं मिल रही थी। वहीं आज झांसी में दो आरोपियों का एनकाउंटर कर दिया गया। बता दें कि असद को मुख्य असद मुख्य आरोपी है जिसका एनकाउंटर किया गया है। लगातार हम आपको पल पल की अपडेट दे रहे हैं। उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी अब बाहुबली Atiq Ahmed का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया है।
कटा फोन सागर भाई, कटा फोन, फोन कट गया, फोन आपका चल रहा है, कट गया,
हत्याकांड में शूटर गुलाम की भी मौत हो गई है।
कट गया। हाँ तो पूछने से तो फोन कट गया ना।
दोनों पांच पांच लाख रुपए की इनामी थे। शूटर गुलाम को यूपी एस टी एफ ने झांसी में मार गिराया है। असद और गुलाम दोनों के पास नए सिम कार्ड और नए फोन थे। इनके पास से विदेशी हथियार भी बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि असद और गुलाम ने पुलिस पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने फायरिंग की। इस दौरान ही दोनों मारे गए हैं। उमेश पाल हत्याकांड में गुलाम भी शामिल था, जो मामले से जुड़े सी सी टी वी फुटेज में टोपी पहने नजर आया था। बता दें ये दोनों वही शूटर थे जिन्होंने ताबड़तोड़ गोलियां चलाकर उमेश पाल को मौत के घाट उतारा था, जिसके बाद पूरे प्रयागराज में सनसनी फैल गई थी। बता दें गुलाम फरार था। वहीं Atiq Ahmed के परिवार से पिछले लंबे समय से जुड़ा रहा था। वहीं मरियाडी का रहने वाला था, जहां अतीक गैंग ने कई सनसनीखेज वारदातों को अंजाम दिया है। यूपी पुलिस को उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी Atiq Ahmed के बेटे असद की तलाश पिछले काफी दिनों से थी। असद दिल्ली में पंद्रह दिनों तक ठहरा था। पुलिस की ओर से मिली जानकारी के अनुसार वह दक्षिण व पश्चिम दिल्ली के अलावा अन्य जगहों पर पंद्रह दिनों तक छिपा था। और असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। और कैबिनेट मंत्री संजय निषाद क्या ने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
Atiq Ahmed के बेटे का एनकाउंटर हो गया है, पाँच लाख का इनाम था, झांसी के अंदर एनकाउंटर हुआ है, इस पर आपका क्या कहना है?
मैं तो अपनी सरकार को बधाई दूंगा, माननीय मुख्यमंत्री को दूंगा कि सदन में बोला था कि उत्तर प्रदेश को हम सर्वोत्तम प्रदेश बनाएंगे, जितने गुंडे माफिया उन्हें मिट्टी में मिला देंगे और जीरो टॉलरेंस की नीति पर हम आए और हमें दोबारा सरकार में हमें मतलब जनता ने भेजा, उन्हें हम पूरा विश्वास दिलाते हैं। आज ऐसे अपराधी जितने भी हैं, यही हम उस टीम को भी बधाई देते हैं, एस टी एफ को और डी एस पी को, कि उन लोगों ने अभिरक्षा में लेने का प्रयास किया और उन्होंने जवाबी कार्रवाई में जो भी कुछ हुआ है, इससे बेहतर तो एस टी एफ और डी एस पी बता सकते हैं। लेकिन अगर किसी के ऊपर इनाम घोषित हुआ है तो इसमें निश्चित रूप से उसके खिलाफ एविडेंस है और न्यायालय में मुकदमे हो जाते हैं और न्यायालय बार बार पुलिस को और सरकार को नोटिस जारी करती है कि ऐसे लोगों को क्यों नहीं खोज रहे हैं। प्रेस मीडिया सभी लोग, जनता भी चाहती है। आज के दिन में अगर पाँच लाख का इनाम है तो उन्हें जाकर सरकार मतलब न्यायालय में सरेंडर करना चाहिए था, वहाँ एविडेंस देना चाहिए था।
लेकिन अगर ऐसा नहीं किया है तो निश्चित रूप से उसका परीक्षा लेने में ऐसी जितने भी माफिया होंगे, हमारी सरकार की नीति है कि भयमुक्त वातावरण होगा, अपराध मुक्त होना चाहिए, गुंडा मुक्त होना चाहिए, जितने भी माफिया मुक्त होना चाहिए और उत्तर प्रदेश को सर्वोत्तम बनाना, जीरो टॉलरेंस की नीति पर हमारी सरकार काम कर रही है।
Atiq Ahmed के।
तो ये आप कैबिनेट मंत्री संजय निषाद को सुन रहे थे, जिन्होंने यूपी एस टी एफ को बधाई दी है। बता दें कि वहीं केशव प्रसाद मौर्य ने भी ट्वीट किया है, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने कहा यूपी एस टी एफ को बधाई देता हूं। श्री उमेश पाल एडवोकेट और पुलिस के जवानों के हथियारों का यही हश्र होना था। बता दें उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी और बाहुबली Atiq Ahmed का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया है। हत्याकांड में शूटर गुलाम की भी मौत हो गई है। दोनों पांच पांच लाख रुपए की इनामी थे। शूटर गुलाम को यूपी एस टी एफ ने झांसी में मार गिराया है। असद और गुलाम दोनों के पास नए सिम कार्ड और फोन थे। इसके पास विदेशी हथियार भी मिले हैं। बताया जा रहा है कि असद और गुलाम ने पुलिस पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने फायरिंग की। इस दौरान ही दोनों मारे गए हैं। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, जिस एनकाउंटर की तस्वीरें हैं। बता दें पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर किया गया है। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं, ये असद और अतीक के बेटे की तस्वीरें हैं, आप साफ तौर पर देख सकते हैं। लंबे अरसे से फरार चल रहा था, जिसके बाद बता दें बता दें लंबे समय से असद फरार चल रहा था। यूपी एस टी एफ लंबे समय से खोजबीन में जुटी हुई थी। वहीं यूपी के सी एम योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि अपराधियों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि आखिरकार अपराधी मिट्टी में मिला दिए गए हैं। बड़ी कार्रवाई की गई है। उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। बता दें यूपी के झांसी में यह एनकाउंटर किया गया है। पचास पांच लाख के इनामी है असद, लंबे अरसे से फरार चल रहा था, जिसका एनकाउंटर कर दिया गया है। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं। बता दें कि पुलिस ने इनके पास से तमाम विदेशी हथियार भी बरामद किया है। यूपी एस टी एफ ने बड़ी कार्रवाई की गई की है। ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया है, दोनों को मार गिराया गया है।
बता दें कि बड़ी कार्रवाई की गई है। वहीं शूटर गुलाम को यूपी एस टी एफ ने झांसी में मार गिराया है। दोनों आरोपी की तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं। दोनों का एनकाउंटर कर दिया गया है, दोनों को मार गिराया गया है। बता दें कि लंबे समय से ये फरार चल रहे थे। यूपी एस टी एफ लगातार इनकी तलाश में जुटी हुई थी, लगातार इनकी लोकेशन ट्रेस की जा रही थी। वहीं आज इनको झांसी में पकड़ा गया और इनका एनकाउंटर कर दिया गया है। ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है उमेश पाल हत्याकांड में। ये तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं, असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया है। बता दें पांच लाख के इनामी था ये। बता दें अतीक के बेटे का एनकाउंटर हुआ है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं उमेश पाल हत्याकांड में ये बड़ी कार्रवाई की गई है। असद मुख्य आरोपी था उमेश पाल हत्याकांड में, लंबे अरसे से फरार चल रहा था, जिसके बाद यूपी एस टी एफ को आज बड़ी कामयाबी मिली और इनको मुठभेड़ में ढेर कर दिया गया है। बता दें यूपी पुलिस को उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी Atiq Ahmed के बेटे असद की तलाश पिछले काफी दिनों से थी। असद दिल्ली में पंद्रह दिनों तक ठहरा था। पुलिस की ओर से मिली जानकारी के अनुसार वह दक्षिण व पश्चिम दिल्ली के अलावा अन्य जगहों पर पंद्रह दिनों तक छिपा रहा था। बाद में उसने दिल्ली से अपना ठिकाना बदल लिया। यूपी एस टी एफ की सूचना पर पिछले महीने दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल और काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट ने असद के मददगार तीन आरोपियों को मामले में दबोच कर यूपी एस टी एफ को सौंप दिया था। वहीं अब बता दें आपको, शूट आउट के बाद से असद फरार चल रहा था, जिसके बाद आज झांसी में एनकाउंटर कर दिया गया है। बता दें उमेश पाल हत्याकांड में अब तक चार लोगों का एनकाउंटर किया गया है। वहीं आज अतीक के बेटे असद का भी एनकाउंटर किया गया है। पांच लाख का इनामी है असद। आरोपी और बाहुबली Atiq Ahmed का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया है। हत्याकांड में शूटर गुलाम को भी गुलाम की भी मौत हो गई है। दोनों पांच पांच लाख रुपए के इनामी थे। शूटर गुलाम को यूपी एस टी एफ ने झांसी में मार गिराया। असद और गुलाम दोनों के पास नए सिम कार्ड और नए फोन थे। इनके पास विदेशी हथियार भी मिले हैं। बताया जा रहा है कि असद और गुलाम ने पुलिस पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने फायरिंग की। इस दौरान दोनों को मार गिराया गया। बता दें उमेश पाल हत्याकांड में गुलाम भी शामिल था, जो मामले से जुड़े सी सी टी वी फुटेज में टोपी पहने नजर आ रहे थे। बता दें ये असद वही आरोपी है जो सी सी टी वी कैमरे में साफ तौर पर नजर आ रहा था। उमेश पाल पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाते हुए नजर आ रहा था। खुद देखिए मिट्टी में मिलता हुआ नजर आया है, मौत के घाट उतार दिया गया है असद। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं उमेश पाल हत्याकांड में ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है।
बता दें पांच लाख का इनामी था असद और लंबे अरसे से फरार चल रहा था। यूपीएसटीएफ लगातार लोकेशन ट्रेस कर रही थी, लगातार खोजबीन में जुटी हुई थी। वहीं झांसी में आज असद और उसके सहयोगी गुलाम का एनकाउंटर कर दिया गया। बता दें कि पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर किया गया है। ये तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं। वहीं बेटे की मौत की खबर सुनते ही Atiq Ahmed कोर्ट में फूट फूट कर रोने लगा। बता दें Atiq Ahmed को साबरमती जेल से प्रयागराज लाया गया, जहां उसकी आज कोर्ट में पेशी हुई है। वहीं बेटे के एनकाउंटर की खबर सुनते ही अतीक बेहोश हो गया। बता दें असद का एनकाउंटर कर दिया गया है और इस पूरे मामले पर उमेश पाल की मां और पत्नी ने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
लड़के असद का इनकाउंटर हुआ है, गुलाम का इनकाउंटर हुआ है, कितनी खुशी की बात है, कितना इंतजार था?
पहले तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देती हूँ जो उन्होंने आज इतना बड़ा फैसला को अंजाम दिया। उन्होंने जो किया है बहुत अच्छा किया है। उन्होंने अपनी बेटी का सुहाग के कातिलों को सज़ा दिलाई। मैं उनका बार बार आभार व्यक्त करूँगी कि वो पिता समान सब हैं। उन्होंने जो किया बहुत अच्छा किया है।
क्या लगता है इंसाफ हो रहा है अब?
इंसाफ तो हुआ ही है, लेकिन आगे भी रास्ता इसी तरह मैं मांग करूँगी कि इंसाफ आगे भी दे। और जो पुलिस कर्मचारी हैं उन्होंने बहुत सहयोग किया। बड़ी प्रतिष्ठा के बाद, यानी बड़ी मशक्क़त के बाद इस तरह का सुनने को मिला।
आगे आपकी क्या मांग है अब?
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी पे सब कुछ छोड़ा है, वो जो कुछ भी करेंगे उचित करेंगे, अच्छा करेंगे।
आप लोग एनकाउंटर की मांग कर रही थी, अब किनका एनकाउंटर आप देखना चाहती हैं? कौन लोग हैं जिनका और एनकाउंटर होना चाहिए?
देखिए, वो मैं प्रशासन पे छोड़ा है, प्रशासन मुझे न्याय दिला रही है। वो देर में ही चाहिए लेकिन देंगे ज़रूर। प्रशासन ही हमको न्याय दिला रहा है।
अच्छा, अतीक के लड़के का इनकाउंटर हुआ जिसका इंतजार था आप लोगों का, अब लगता है कि उमेश पाल जी की आत्मा को शांति मिलेगी?
देखिए, आत्मा की शांति तो मिल मिल जाएगी ही। ईश्वर जिसने न्याय दिलाया है वो सबसे बड़ा है। उन्होंने जो कुछ भी किया है बहुत अच्छा किया है। अब मैं आभार व्यक्त करती हूँ माननीय मुख्यमंत्री जी का, जो पिता समान है सारे बच्चों के। उन्होंने न्याय अच्छी तरह से दिया। मैं बात मैं धन्यवाद ही कह सकती हूँ।
एनकाउंटर हो गया, क्या लगता है इंसाफ की पहली सीढ़ी मिल गई है?
देखिए, वो तो हम कह रहे हैं ना कि मुख्यमंत्री जी के ऊपर और पुलिस विभाग के ऊपर हमको पहले से भरोसा था, अब वो भरोसा आज मुझको दिखाई दिया कि मेरे बेटे के दो हत्यारे मारे गए।
आगे आप क्या चाहते हैं, किसका एनकाउंटर देखना चाहते हैं?
देखिए बेटा, यही है कि जो भी आज पुलिस प्रशासन ने किया है और ऊपर मुख्यमंत्री जी का आदेश था, बस इसी तरह ये करते रहें, हमारे आत्मा को संतुष्टि।
माता जी, अतीक को लेकर क्या चाहिए आप?
देखिए, अभी हमने कोर्ट का सुना है उसको जो है तो पुलिस रिमांड पे ली है। अब वो जब रिमांड पे ले चुकी है तो जितना होगा अपने कानूनी कार्रवाई से उनसे पूछताछ करेंगे, उसके बाद वो जो बयान देगा, अगर कसूरमंद होंगे तो उनको अदालत सजा देगी, अगर कानूनमंद नहीं होगा तो वो बरी रहेंगे।
तो माता जी, आपको लगता है एनकाउंटर जो है वो उमेश जी के लिए सच्ची श्रद्धांजलि हो, होगी?
देखिए बेटा, जिसने मेरे बेटे को खरेआम गोली यहाँ से मारी है और हम लोग देख रहे हैं, जो पीछे गनर बैठा गाड़ी से उतर नहीं पाया, उसको इसने राइफल से मारा था, तो कम से कम उन लोगों की श्रद्धांजलि आज कुछ मिली है, बस मेरा यही कहना है।
इंसाफ अभी अधूरा है, इंसाफ अभी अधूरा है।
देखिए बेटा, अब मुख्यमंत्री जी के ऊपर है और जो चारों तरफ भागे हैं पुलिस प्रशासन, तो उनके ऊपर है, कितना मेहनत करते हैं उनका मेहनत सफल होगा।
योगी जी ने कहा था कि इस माफिया को मिट्टी में मिला देंगे,
तो क्या लगता है मिट्टी मिलाने का काम शुरू हो गया?
देखिए बेटा, ये दो काउंटर हुए हैं तो इस, ये तो
लड़के असद का इनकाउंटर हुआ है, गुलाम का इनकाउंटर हुआ है, कितनी खुशी की बात है, कितना इंतजार
पहले तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देती हूँ जो उन्होंने आज इतना बड़ा फैसला को अंजाम दिया। उन्होंने जो किया है बहुत अच्छा किया है। उन्होंने अपनी बेटी का सुहाग के कातिलों को सज़ा दिलाई। मैं उनका बार बार आभार व्यक्त करूंगी कि वो पिता समान सब हैं। उन्होंने जो किया बहुत अच्छा किया है।
क्या लगता है इंसाफ हो रहा है अब?
इंसाफ तो हुआ ही है, लेकिन आगे भी रास्ता इसी तरह मैं मांग करूंगी कि इंसाफ आगे भी दे।
क्या कर रहे हैं यार?
और जो पुलिस कर्मचारी हैं उन्होंने बहुत सहयोग किया, बड़ी प्रतिष्ठा के बाद, यानी बड़ी मशक्क़त के बाद इस तरह का सुनने को मिला।
आगे आपकी क्या मांग है अब?
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी पे सब कुछ छोड़ा है, वो जो कुछ भी करेंगे उचित करेंगे, अच्छा करेंगे।
आप लोग एनकाउंटर की मांग कर रही थी, अब किनका एनकाउंटर आप देखना चाहती हैं? कौन लोग हैं जिनका और एनकाउंटर होना चाहिए?
वो मैं प्रशासन पे छोड़ा है, प्रशासन मुझे न्याय दिला रही है, वो देर में ही चाहिए लेकिन देंगे तो प्रशासन ही हमको न्याय दिला रहा है।
अच्छा, अतीक के लड़के का इनकाउंटर हुआ जिसका इंतजार था आप लोगों का, अब लगता है कि उमेश पाल जी की आत्मा को शांति मिलेगी?
देखिए, आत्मा की शांति तो मिल मिल जाएगी ही। ईश्वर जिसने न्याय दिलाया है वो सबसे बड़ा है। उन्होंने जो कुछ भी किया है बहुत अच्छा किया है। अब मैं आभार व्यक्त करती हूँ माननीय मुख्यमंत्री जी का, जो पिता समान है सारे बच्चों के। उन्होंने न्याय अच्छी तरह से दिया। मैं बात मैं धन्यवाद ही कह सकती हूँ उनको।
एनकाउंटर हो गया, क्या लगता है इंसाफ की पहली सीढ़ी मिल गई है?
देखिए, वो तो हम कह रहे हैं ना कि मुख्यमंत्री जी के ऊपर और पुलिस विभाग के ऊपर हमको पहले से भरोसा था, अब वो भरोसा आज मुझको दिखाई दिया कि मेरे बेटे के दो हत्यारे मारे गए।
आगे आप क्या चाहते हैं, किसका एनकाउंटर देखना चाहते हैं?
देखिए बेटा, यही है कि जो भी आज पुलिस प्रशासन ने किया है और ऊपर मुख्यमंत्री जी का आदेश था, बस इसी तरह ये करते रहें, हमारे आत्मा को संतुष्टि मिले।
माता जी, अतीक को लेकर क्या चाहिए आप?
देखिए, अभी हमने कोर्ट का सुना है, उसको जो है तो पुलिस रिमांड पे ली है। अब वो जब रिमांड पे ले चुकी है तो जितना होगा अपने कानूनी कार्रवाई से उनसे पूछताछ करेंगे, उसके बाद वो जो बयान देगा, अगर कसूरमंद होंगे तो उनको अदालत सजा देगी, अगर कानूनमंद नहीं होगा तो वो बरी रहेंगे।
तो माता जी, आपको लगता है एनकाउंटर जो है वो उमेश जी के लिए सच्ची श्रद्धांजलि हो, होगी?
देखिए देखिए बेटा, जिसने मेरे बेटे को खरेआम गोली यहाँ से मारी है और हम लोग देख रहे हैं, जो पीछे गनर बैठा गाड़ी से उतर नहीं पाया, उसको इसने राइफल से मारा था। तो कम से कम उन लोगों की श्रद्धांजलि आज कुछ मिली है, बस मेरा यही कहना है।
आप उमेश पाल की मां और पत्नी को सुन रहे थे, जिन्होंने सी एम योगी और पुलिस प्रशासन का धन्यवाद किया है। और हमारे साथ बी जे पी अल्प मोर्चा के जावेद हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जावेद मलिक हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर, बड़ी कार्रवाई की गई है उमेश पाल हत्याकांड में, असद का एनकाउंटर कर दिया गया है, कैसे देखते हैं इस कार्रवाई को?
या राज बिल्कुल नहीं चलेगा, ये पहले से ही तय था और कोई भी माफिया इस उत्तर प्रदेश की धरती पर नहीं बचेगा। और उमेश पाल हत्याकांड तो सरकार को सीधा सीधा चैलेंज था, सरकार को चैलेंज किया, इसकी वीडियो भी आई, असद इसमें गोली चला रहा था। तो ये एक अच्छी खबर है देश के लिए, प्रदेश के लिए कि माफियाओं का राज उत्तर प्रदेश में नहीं रहेगा और भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसी माफिया किसी भी माफिया को उत्तर प्रदेश में पनपने नहीं देगी।
और मैं समझता हूँ कि उमेश पाल की माँ को भी आज, उसकी पत्नी को भी आज सब्र आ गया होगा कि सरकार की जो कार्रवाई है वो सही दिशा में जा रही है।
जावेद मलिक जी, लगातार पुलिस पर सवाल खड़े हो रहे थे कि मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जा रहे हैं, अब असद का एनकाउंटर कर दिया गया है, कहीं ना कहीं इसे बड़ी कार्रवाई मानी जाए।
जी बिल्कुल बड़ी कार्रवाई है और आरोपी कहीं भी रहे, कहीं भी छुपे, उनको पाताल से भी निकाल लिया जाएगा, कहीं से भी निकाल लिया जाएगा। और हमारे उत्तर प्रदेश की पुलिस और एस टी एफ मिलकर लगी थी कार्रवाई करने में और ढूंढने में अपराधियों को, और अपराधी बाकी जो अपराधी बचे हैं उनको भी जल्द से जल्द सजा दी जाएगी। अगर वो या तो आत्मसमर्पण करेंगे, नहीं तो उनका एनकाउंटर होगा। और जो पुलिस के खिलाफ कोई भी कार्रवाई, पुलिस के ऊपर जो हमला करेगा उसका एनकाउंटर निश्चित रूप से उसी गोली से जवाब दिया जाएगा। जिस भाषा में जो जवाब देगा उसको वैसे ही जवाब दिया जाएगा।
जावेद जी, सी एम योगी ने कहा था कि अपराधियों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा, अब असद का एनकाउंटर कर दिया गया है, तो क्या इसी अभियान से इसको जोड़ा जाए?
जी, बाबा जी जो कहते हैं वो करते हैं। हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कथनी और करनी में बिल्कुल स्पष्ट है, कोई फर्क नहीं है। तो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। हेलो।
जावेद जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए। बता दें, यूपी पुलिस को उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी Atiq Ahmed के बेटे असद की तलाश पिछले लंबे समय से थी, जिसमें बड़ी कार्रवाई की गई है। एनकाउंटर किया गया है असद का, पांच लाख का इनामी है असद, जिसका एनकाउंटर कर दिया गया। उमेश पाल हत्याकांड मामले से जुड़ी बड़ी खबर आपको लगातार हम बता रहे हैं। बता दें, उत्तर प्रदेश में चौबीस बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी और बाहुबली Atiq Ahmed का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया है। हत्याकांड में शूटर गुलाम की भी मौत हो गई है। दोनों पांच पांच लाख रुपए के इनामी थे। शूटर गुलाम को यूपी एस टी एफ ने झांसी में मार गिराया। असद और गुलाम दोनों के पास नए सिम कार्ड और फोन थे। इनके पास से विदेशी हथियार भी बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि असद और गुलाम ने पुलिस पर फायरिंग की और जवाब में पुलिस ने फायरिंग की। इस दौरान ही दोनों मारे गए हैं। बता दें, उमेश पाल हत्याकांड में गुलाम भी शामिल था, जो मामले से जुड़े सी सी टी वी फुटेज में टोपी पहने नजर आया था। गुलाम फरार था। वह Atiq Ahmed के परिवार से पिछले लंबे समय से जुड़ा था। बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद का असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर उमेश पाल का परिवार, पत्नी और मां ने सी एम योगी और पुलिस प्रशासन का धन्यवाद किया है। उनका साफ तौर पर यही कहना है कि योगी सरकार जो भी करेगी हमारे लिए वो उचित ही होगा। और हमारे साथ हमारे कुछ पैनलिस्ट भी जुड़ चुके हैं। हमारे साथ विवेक श्रीवास्तव हमसे जुड़े हुए हैं बी जे पी से, और नितेंद्र सिंह यादव हमारे साथ सपा से जुड़े हुए हैं। पहला सवाल मेरा नितेंद्र जी से है। नितेंद्र जी, लगातार पुलिस पर सवाल उठ रहे थे कि मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जा रहे हैं, सी सी टी वी पे जो साफ तौर पर नजर आ रहे हैं वो पकड़े नहीं जा रहे हैं, अब उनका एनकाउंटर कर दिया गया है, कैसे देखते हैं इस कार्रवाई को?
देखिए, अपराधी तो अपराधी है और सही है, पुलिस को थोड़ा देर से सफलता मिली, लेकिन सफलता मिली है, ठीक है, उसकी सराहना की जानी चाहिए, क्योंकि अपराध पर कंट्रोल पाना है तो पुलिस को अपनी तत्परता दिखानी पड़ेगी।
जी
पुलिस ने प्रयास किए और लंबे समय के बाद, और आज उसकी एक परिणति सामने आई है। तो इस पर क्या कहना है कि अपराधी अपराधी होता है और लॉ एंड ऑर्डर के साथ, कानून व्यवस्था के साथ जो भी खिलवाड़ करे उसको कानून को कड़ी सजा देनी चाहिए।
जी
लेकिन अब पुलिस, अगर अच्छा होता कि पुलिस गिरफ्तार करती, का न्याय होता, लेकिन अब क्रिया प्रतिक्रिया की जो भी उसकी एक्चुअल कहानी तो हम लोगों को नहीं पता है, लेकिन जो हुआ ठीक है, अपराधी के साथ सख्त कार्रवाई होनी ही चाहिए थी।
नितेंद्र जी, मतलब आप इस फैसले से, इस कार्रवाई से सहमत हैं कि जो हुआ सही है?
देखिए, ये कोई भी फैसला अपराध के खिलाफ तो सभी लोग होते हैं देश में, चाहे हम पक्ष हो या विपक्ष हो। हम लोग निश्चित रूप से कि अगर कोई अपराधी है और उसके खिलाफ एविडेंस थे, पुलिस को चाहिए था कि उसको गिरफ्तार करती, कोर्ट में पेश करती, लेकिन अगर जैसा कि बताया जा रहा है कि जवाबी कार्रवाई हुई तो निश्चित रूप से पुलिस को के सामने एक ही हथियार होता है।
जी
पुलिस ने जो किया ठीक है, कार्रवाई करनी चाहिए थी।
जी मैं विवेक जी के पास आऊंगी। विवेक जी, सी एम योगी ने कहा था कि अपराधियों को छोड़ा नहीं जाएगा, उन्हें मिट्टी में मिला दिया जाएगा, इस अभियान को कैसे देखते हैं आप?
अपराधियों के समूल नाश के लिए संकल्पित है। जब से उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी ने मुख्यमंत्री का पद संभाला है, संगठित गिरोहों पे, अपराधियों के सिंडिकेट पे लगातार गाज गिरती जा रही है।
जी।
जिस तरह की हिमाकत इन लोगों ने की थी, इनका ये हश्र तो होना ही था। मैं आपके माध्यम से अपने उन एस टी एफ के जवानों को बधाई देना चाहता हूं और दूसरी बधाई देना चाहता हूं अपने प्रयागराज के उन पुलिस वालों को जिन्होंने आज अतीक और अशरफ को रिमांड पे लिया है। और सबसे बड़ी उसमें बधाई के पात्र है हमारे सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी, जिनकी दृढ़ इच्छा शक्ति के परिणाम स्वरूप अपराध और अपराधियों का समूल नष्ट होते हम आप देख पा रहे हैं।
जी,
मुझे नहीं याद है कि इसके पहले अतीक को कभी रिमांड पे लिया गया हो।
जी
मुद्दतों बाद आज Atiq Ahmed पुलिस के रिमांड पे आया है।
जी।
ये अपराधी नहीं, अपराध का पूरा बटवृक्ष है।
जी।
और उसके साथ उसका भाई जो अशरफ आया है, उसके अपराधों में उसका बराबर का साथ रहा है।
जी,
उसकी कारगुजारियां कहीं अतीक से कमतर नहीं रही हैं। इन दोनों का पुलिस रिमांड पे आ जाना बहुत से ऐसे राज उगलेंगे।
जी। विवेक जी, लगातार विपक्ष सवाल उठा रहा था कि मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जा रहे हैं, सिर्फ बुलडोजर की कार्रवाई की जा रही है, तो कहीं ना कहीं ये बड़ा जवाब है।
देखिए मयूरी जी, विपक्ष के पास सवाल के सिवा कोई काम तो है नहीं। अगर विपक्ष ने अपने कार्यकाल में इस तरह के कार्य किए होते तो आज इन अपराधियों के ऊपर हमें इस तरह की कार्रवाई करने की नौबत ना आती, ये अपराधी प्रदेश में दिखाई न पड़ते और इन, इनके हौसले इस तरह के न होते। आज जिस तरह से हम इनके हौसले पस्त करने का काम कर रहे हैं, कदाचित ये काम कभी पूर्ववर्ती सरकारों ने किया होता तो अतीक के लोगों की हिम्मत न पड़ती कि दिन दहाड़े किसी सुरक्षा प्राप्त अधिवक्ता के ऊपर गोली चला दे और उसके सहित उसके सुरक्षा कर्मियों को भी मार डाले। ये मयूरी जी,
नितेंद्र जी,
मयूरी जी, विवेक जी को जरा ध्यान रखना चाहिए कि अपराधी को जेल भेजने का काम समाजवादी पार्टी ने किया था। फरवरी सत्रह में समाजवादी पार्टी की सरकार थी जब अतीक जेल गया था, भाजपा की सरकार में जेल नहीं गया है।
जी
इसलिए इनको इतना ध्यान रखना चाहिए बातचीत करते समय।
विवेक जी
जी जी मयूरी जी,
जवाब दीजिए।
क्या मयूरी जी, मैं इनकी बात को सुन नहीं पाया, थोड़ा बहुत जल्दी भी बोल गए।
उन्होंने कहा कि जो अपराधी थे वो सपा में जेल गए हैं, बीजेपी में नहीं।
<laughs> मैं इस पे मुस्कुरा सकता हूँ मयूरी जी, मैं आज इस समय इसका कोई उत्तर देना इसलिए नहीं चाहता। मैं उसी प्रयागराज से हूँ और Atiq Ahmed के आतंक को उसको नेताओं का किस तरह से संरक्षण रहा है, किस तरह से सत्ता का प्रश्रय रहा है, मैं बखूबी जानता हूं। आज हमारे उस इलाहाबाद प्रयागराज की जनता के लिए, खासकर प्रयागराज पश्चिमी क्षेत्र की जनता के लिए जो इसके आतंक से त्रस्त थी, मैं नहीं कह सकता कि बहुत खुशी का दिन है, लेकिन हाँ, हमारी जनता ने आज थोड़ा सा राहत की सांस जरूर ली है कि एक अपराधी रिमांड पे आ रहा है और जो अपराधी कल क्षेत्र के लिए नासूर बनता, उसको नासूर बनने से पहले ही हमारी एस टी एफ के जवानों ने मट्टी में मिला दिया। इसके लिए योगी आदित्यनाथ जी की दृढ़ इच्छा शक्ति को सलाम है, अपने एस टी एफ के जवानों की बहादुरी को सलाम है और प्रयागराज पुलिस की उस कसे हुए वर्क को सलाम है जिसमें अशरफ दोनों रिमांड पे आ सके।
नितेंद्र जी, माफिया को मिट्टी में मिलाने का काम शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं असद का एनकाउंटर कर दिया गया है। कैसे देख रहे हैं आप इसको?
माफिया को मिट्टी में मिलाने का काम नहीं शुरू किया गया है। भारतीय जनता पार्टी एक कौम को बकरे की तरीके पालती है और बकरीद के समय कुर्बानी कर देती है।
नितेंद्र जी, आपको मैं रोकना चाहूंगी।
उत्तर
आपको इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेरा हुआ है। बड़ी खबर आपको बता रहा हूं, उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेर लिया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। बता दें, शूट आउट के बाद से लगातार गुड्डू मुस्लिम फरार चल रहे थे। ये वही आरोपी है जिसने उमेश पाल पर बमबारी की कार्रवाई की थी। लगातार कार्रवाई की जा रही है। अभी कुछ देर पहले असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया, वहीं अब आरोपी गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेर लिया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। अभी कुछ ही देर पहले अतीक अतीक के बेटे असद का एनकाउंटर किया गया है और लगातार एस टी एफ एक्शन मोड में नजर आ रही है। बता दें कि वही ये वही आरोपी है जो उमेश पाल पर बम बरसाते हुए नजर आया था। वहीं अब यूपी एस टी एफ ने इसको घेर लिया है। अभी कुछ देर पहले असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया। लगातार हम आपको उमेश पाल हत्याकांड से जुड़े मामले पर पल पल की अपडेट दे रहे हैं। झांसी में असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया, वहीं अब आरोपी गुड्डू मुस्लिम को भी एस टी एफ ने घेर लिया है। बता दें कि आखिरी बार गुड्डू मुस्लिम अतीक के बहनोई के घर देखा गया था, जिसके बाद लगातार यूपी एस टी एफ उसकी तलाश में जुटी हुई थी। जिसके बाद अब बड़ी खबर सामने आ रही है कि गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेर लिया है। लगातार U P S T F action mode में नजर आ रही है। अभी कुछ देर पहले पांच लाख के इनामी असद का एनकाउंटर किया गया और उसके सहयोगी गुलाम का भी एनकाउंटर हुआ है। वहीं अब आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेरा हुआ है और इस खबर पर हमारे संवाददाता सागर थापा हमसे जुड़ चुके हैं। सागर, बड़ी खबर सामने आ रही है कि उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी गुड्डू मुस्लिम को एस टी एफ ने घेर लिया है, क्या कुछ जानकारी सामने आ रही है?
बता दूं कि जितने भी शूटर थे यहाँ पर उसमें से चार लोगों की मौत हो चुकी है। यूपीएसटीएफ ने इन सभी को इनकाउंटर में ढेर किया है। कुछ दिन पहले ही दो लोगों को ढेर किया था और आज सुबह तड़के की बात है, झांसी में एस टी एफ ने बाइक से जा रहे थे असद और जो गुलाम है शूटर जो शूट आउट में शामिल थे, इनको घेरा और घेराबंदी करके इनको इनकाउंटर में ढेर कर दिया है। क्योंकि एक तरफ से देखा जाए तो सरकार ने पांच लाख का इनाम रखा था इनके ऊपर, तो कुल मिलाकर देखा जाए यूपीएसटीएफ लगातार इनके पीछे पड़ी हुई थी, लगातार इनके लिए दबिश दे रही थी। वही गुड्डू मुस्लिम की बात की जाए तो गुड्डू मुस्लिम एक मुख्य शूटर है और अतीक का काफी करीबी माना जाता है, क्योंकि पिछले कई सालों से अतीक के लिए वो काम कर रहा था और इसमें गुड्डू मुस्लिम जो विजय नाम से जो प्रसिद्ध था, उसका नाम जो गुड्डू मुस्लिम है, उसके जो अतीक के जो दो बेटे हैं उन्होंने नाम रखा था। उसके बाद से इसका नाम लगातार सुर्खियों में आने लगा और इसके ऊपर कई मुकदमे दर्ज है, हत्या, रंगदारी, लूट, फिरौती, अपहरण जैसे कई मुकदमे इसके ऊपर दर्ज हैं और ये फरार चल रहा था। इसके बाद इसका जो इसने जो सबसे पहले गोली मारने वाला जो उमेश पाल को है वो गुड्डू मुस्लिम ही था। उसके बाद से लगातार एस टी एफ इसके पीछे पड़ी हुई थी और एस टी एफ ने फिलहाल अभी इसकी घेर लिया है।
जी
और मुझे लगता है कि जहां तक जिस तरह से असद और गुलाम का जो हश्र हुआ है, इनकाउंटर में ढेर किए गए हैं और गुड्डू मुस्लिम का भी अब नंबर आ चुका है, क्योंकि मिट्टी में मिला देंगे एक सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात सामने आ रही थी। और Atiq Ahmed ने भी कल कहा था मीडिया के सामने कि उसे रगड़ दिया गया है सरकार द्वारा। तो कुल मिला के देखा जाए तो यूपीएसटीएफ लगातार इस पूरे मामले में एक्टिव है और गुड्डू मुस्लिम को घेर लिया गया है। फिलहाल मुझे लगता है कि बहुत जल्द ही सूचना यह भी आने वाली है कि गुड्डू मुस्लिम के इनकाउंटर में मौत हो गई है। जी।
जी बने रहिएगा सागर आप हमारे साथ, आगे भी आपका रुख करूंगी। को बड़ी खबर आपको बता रहा हूं, उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद और गुलाम का भी कुछ देर पहले एनकाउंटर किया गया। वहीं अब गुड्डू मुस्लिम को भी एस टी एफ ने घेर लिया है। बता दें कि और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ गेस्ट भी जुड़े हुए हैं। मैं नितेंद्र जी का रुख करूंगी। नितेंद्र जी, लगातार कार्रवाई की जा रही है, आप लगातार सवाल खड़े कर रहे थे, वहीं अब लगातार एस टी एफ एक्शन मोड में नजर आ रही है।
मैंने पहले भी कहा कि निश्चित रूप से ये पुलिस को तो पुलिस की ड्यूटी है, उसको करना ही चाहिए था। लेकिन मैंने कहा कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि भारतीय जनता पार्टी बकरे की तरीके चीजों को पालती है और सही समय में कुर्बानी दी जाती है।
जी
तो चूंकि उत्तर प्रदेश में इलेक्शन डिक्लेयर हो गया है नगर निकायों का, पंचायतों का, तो निश्चित रूप से कुछ बकरों की कुर्बानी होनी, उसी की प्रक्रिया में कुर्बानी चल रही है। लेकिन पुलिस के कार्रवाई को, को देखेंगे अभी तो क्या चल रहा है। अभी मुस्लिम आप लोगों ने जैसे जानकारी दी, आप लोग भी देखेंगे, चाहिए पुलिस को उसको गिरफ्तार करे और कोर्ट में प्रेस करे, जिससे कि सही तथ्यों की जानकारी मिलेगी।
जी जी विवेक जी, नितेंद्र जी को आपने सुना, उनका कहना है कि बीजेपी बकरों को पहले पालती है फिर सही समय देखती है।
जांच होनी चाहिए।
अब वो मयूरी जी, मैं इस पे क्या कहूँ, बकरा कौन पालता है? जी हाँ, ठीक ठीक ठीक। बकरा कौन पालता है
जी
और इन बकरों को किसने पाल के इस तरह की स्थिति में लाया कि आज उनका इनकाउंटर यूपीएसटीएफ को करना पड़ रहा है। ये मामूली लोग आज अगर सिपाही, दरोगा, थाना, चौकी के बस की चीज नहीं रह गए तो इनको यहाँ तक लाने वाले लोग कौन हैं, ये सब जानते हैं। मैंने पहले ही कहा कि आज प्रयागराज की जनता के लिए, खासकर प्रयागराज पश्चिम की जनता के लिए एक ठंडी सांस लेने का अवसर है। जिस तरह अपराधी के आतंक से उनको निजात मिल रही है और जो भविष्य के अपराधी थे उनको जिस तरह से मिट्टी में मिलाने का काम हमारे एस टी एफ के बहादुरों ने किया है, जो असद मारा गया, ये खुलेआम कहता था अपने अतीक के बिहाफ पे कि मछली के बच्चों को तैरना नहीं सिखाना पड़ता, और ये ऐसे आतंकवादी गतिविधियों को खुद ही लीड करता था, आपराधिक गतिविधियों को। आज मिट्टी में मिल गया। इसी तरह चुन चुन करके एक एक अपराधी गिरोह उत्तर प्रदेश में मिट्टी में मिला दिए जाएंगे, ऐसा हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का संकल्प है। और इस संकल्प के साथ उत्तर प्रदेश की पूरी जनता उनके साथ खड़ी है। ऐसे में विपक्ष चाहे इसको जो जिस तरह का एंगल देना चाहे, कल जिसके कुत्ते से लोग हाथ मिलाते नहीं थकते थे, आज उसको बकरा बता रहे हैं। तो मैं इस पे क्या टिप्पणी करूं?
प्रदेश की जनता सब जानती है कि एक मामूली कबाड़ का कारोबार करने वाला या तांगा चलाने वाले का लड़का यहाँ तक कैसे पहुंचा, कौन कौन लोग इसके मददगार थे। उसमें से बहुत से मददगार आज इस दुनिया में भी नहीं रह गए हैं। मैं उस पर टिप्पणी नहीं करना चाहता, बस इतना ही कहना चाहता हूं कि आज का अवसर उत्तर प्रदेश की पुलिस को बधाई देने का है, उत्तर प्रदेश की एस टी एफ को बधाई देने का है और अपने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का खैर मकदम करने का है कि जिन्होंने अपने दृढ़ इच्छा शक्ति के बल पर जो उन्होंने सदन में कहा, उत्तर प्रदेश की जनता के सामने जो संकल्प लिया, उस संकल्प पूरा होते आज उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है। धन्यवाद।
दल एस टी एफ को बधाई दे रहे हैं, आप क्या कुछ कहना चाहेंगे? नितेंद्र जी, नितेंद्र जी आपको आवाज आ रही मेरी?
जी,
हम और मैं चलूंगी विवेक के पास। विवेक जी, लगातार कार्रवाई जारी है, इस पूरे मामले पर चार लोगों का एनकाउंटर कर दिया गया है, अभी भी शाइस्ता प्रवीण पुलिस के शिकंजे से बाहर हैं, तो क्या आगे भी कार्रवाई देखने को मिल सकती है?
एक एक अपराधी को चुन चुन के उसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी सरकार संकल्पित है। उस संकल्प को पूरा करने के लिए uttar pradesh police, हमारे उत्तर प्रदेश एस टी एफ के जवान दिन रात लगे हुए हैं।
जी
आज जो सफलता मिली है उत्तर प्रदेश एस टी एफ के जवानों को, ये उनकी मेहनत का, उनके लगातार लगे होने का, डटे होने का प्रमाण है। विपक्ष इसको चाहे जिस नजरिए से देखे, बकरा बताए, बकरीद बताए, ईद बताए, चुनाव बताए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा साफ है, अपराधी बख्शे नहीं जाएंगे, उनको मिट्टी में मिलाया जाएगा। तो उनको मिट्टी में मिलाने का काम हो रहा है। अभी दो मिले हैं, कुछ देर में और भी लोग मिलेंगे मिट्टी में। ये सिलसिला तब तक जारी रहेगा जब तक उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त नहीं कर दिया जाएगा।
जी।
बता दें, अपराध की दुनिया में राज करने वाले Atiq Ahmed का अब रुतबा खत्म हो चुका है। बता दें, आज कोर्ट लाया गया था Atiq Ahmed को पेशी के लिए, जहां वकीलों ने जमकर हंगामा काटा और Atiq Ahmed पर, बता दें अतीक अहमद पर ये तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं, जहां एनकाउंटर की कार्रवाई को अंजाम दिया गया।
जूते भी चलाए उसके ऊपर, उसके ऊपर जूते भी चले हैं वहां पर।
ये तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं, ये वही तस्वीर है जहां एनकाउंटर की घटना को अंजाम दिया गया। यूपी के झांसी में असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया। बता दें, ये एस टी एफ के पुलिस कर्मी हैं। ये वही तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये वही घटना स्थल है जहां पर एनकाउंटर की घटना को अंजाम दिया गया। कुछ ही देर पहले असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया। दोनों अपराधी पांच पांच लाख के इनामी थे। ये तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं। बता दें बता दें दो डिप्टी एस पी के नेतृत्व में ये कार्रवाई की गई है और ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है। बता दें, इससे कहीं ना कहीं माफियागिरी की कमर तोड़ टूटती हुई नजर आ रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं साफ तौर पर, जहां अभी कुछ ही देर पहले एनकाउंटर की घटना को अंजाम दिया गया। उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया है। बता दें, लंबे अरसे से दोनों फरार चल रहे थे, जिनको पुलिस लंबे समय से ढूंढ रही थी, जिनका लोकेशन लंबे समय से ट्रेस किया जा रहा था। वहीं लगातार U P S T F action mode में नजर आ रही है। बड़ी कार्रवाई की गई। ये तस्वीरें आपको हम झांसी से दिखा रहे हैं, जहां एनकाउंटर की घटना को अंजाम दिया गया और ये उमेश पाल हत्याकांड में बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है। लगातार पुलिस पर सवालिया निशान उठ रहे थे कि मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जा रहे हैं, वहीं ये कार्रवाई बड़ा जवाब मानी जा रही है। बता दें, यूपी के झांसी में असद और गुलाम का एनकाउंटर किया गया है। दोनों पांच पांच लाख रुपए के इनामी थे। बता दें, वहीं कोर्ट में आज अतीक की पेशी थी, जहां अतीक को सात दिन की रिमांड पर भेजा गया। वहीं बेटे की मौत की खबर सुनकर Atiq Ahmed फूट फूट कर रोया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, जहां एनकाउंटर की घटना को अंजाम दिया गया, ये आप देख सकते हैं। बता दें, सूत्रों के मुताबिक पिछले अड़तालीस घंटे से असद की उल्टी गिनती शुरू हो गई थी। यूपी एस टी एफ को असद गुलाम के बारे में लगातार पुख्ता इनपुट मिल रहे थे, जिसके बाद बता दें, सत्ता पक्ष की तरफ से ये जो कार्रवाई की गई है उसको लेकर ट्वीट भी किया गया है। स्वतंत्र देव सिंह ने कहा मिट्टी में मिला दिया, एस टी एफ को बधाई दिया है। वहीं डॉक्टर प्राची साध्वी ने ट्वीट कर बधाई दिया है, मिट्टी में मिलाया जा रहा है। बता दें कि सत्ता पक्ष इसे बड़ी कार्रवाई के रूप में देख रहा है, लगातार एस टी एफ को बधाई दे रहा है। बता दें कि बड़ी कार्रवाई की गई है, असद का एनकाउंटर किया गया, जिसको लेकर सत्ता पक्ष में खुशी का माहौल देखा जा रहा है। एस टी एफ को लगातार बधाइयां दी जा रही हैं। बता दें, सी एम योगी ने एस टी एफ को बधाई दी, पूरी टीम की सी एम ने तारीफ की है। वहीं स्वतंत्र देव सिंह का भी आप ट्वीट देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि मिट्टी में मिलाया जा रहा है। ये डॉक्टर प्राची साध्वी का ट्वीट है, मिट्टी में मिलाया जा रहा है, उन्होंने ट्वीट किया है। भारतीय जनता पार्टी इस कार्रवाई को लेकर लगातार बधाई दे रहा है। बता दें कि यूपी एस टी एफ को लगातार बी जे पी फीट थपथपाती हुई नजर आ रही है। मिट्टी में मिला दिया गया, सी एम योगी ने ये बयान दिया था, जिसके बाद बड़ी कार्रवाई की गई। वहीं इसको लेकर प्राची साध्वी ने ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा मिट्टी में मिलाया जा रहा है। आपको बता दें कि सूत्रों के मुताबिक पिछले अड़तालीस घंटे से ही असद की उल्टी गिनती शुरू हो गई थी। यूपी एस टी एफ को असद और गुलाम के बारे में लगातार पुख्ता इनपुट मिल रहे थे, जिसके बाद यूपी एस टी एफ ने कुछ जगहों पर छापेमारी की, लेकिन असद पुलिस को चकमा देने में कामयाब हो रहा था। लेकिन झांसी में छिपे होने की खबर जैसे ही एस टी एफ को मिली, एस टी एफ की टीम ने जाल बिछाना शुरू कर दिया और ऑपरेशन।